महायुद के सबसे बड़े सीक्रेट की यानि कच्चा चिठा में ये सबसे बड़ा सीक्रेट अब आपके सामने यूकरेन में जारी महायुद के बीच परमाणू हमले का सायरन लगातार बज रहा है अब इस पर दुनिया भर की निगाहें तिकी हुई है और दुनिया की सबसे विश्वस्निय रिपोर्ट भी अब सामने आ चुकी है पर मारू युद की सूरत में पहला हमला रूस करेगा या फिर अमारिका ये सवाल ये पशन चिन बरकरार है इसका भी परदा फाश लेकिन अब हो चुका है और साथ ही ये भी सामने आ गया कि रूस और अमारिका के पास असल में आखर कितने आटम बॉम है और चीन ने कैसे चुपके चुपके एक साल में बड़ा पर मारू जखीरा भी तयार कर लिया दुनिया में एक बार भेर से परमाणो बमों की अंधी होड शुरू हो गई है चुपके चुपके परमाणो टेस्ट हो रहे हैं इन बमों के इस्तिमाल यानि भटने का खत्रा भी बहुत बढ़ गया है इसे लेकर सबसे बड़ी चेतावनी जारी हो चुकी है 2023 की न्यूकलियर एयर बुक रिलीज हो चुकी है दुनिया भर में मशूर थिंक टैंक दे स्टॉक होम इंटरनाशनल पीस रिजर्च इंस्ट्यूट यानि सिपरी की ये सालाना रिपोर्ट बहुत जरावनी है इसके अंदर के पन्नों में क्या लिखा है जब आप देखेंगे तो सन रह जाएंगे रिपोर्ट का पन्ना पन्ना आपको बस थोड़ी देर में दिखाएंगे अभी आप जरा सूचिए अगर एक भी पर्माणू बम फटा तो मनजर कैसा होगा तो इसके लिए उन 245 में जापान पर गिरे दो पर्माणू बमों के अंजाम की बुरी यादे ही काफी है सित्री की जनवरी 2030 की रिपोर्ट में सबसे बड़ी बात आपको सबसे पहले बताते हैं दुनिया में इस सुक्त पर्माणू बमों की दादाद 12,512 हो चुकी है पर्माणू जखीरे में सिर्थ एक साल में 86 नए घातक बम और जुड़ गए हैं योकरेन में जारी युद्ध के बाद कभी भी पर्माणू बम पढ़ सकता है रूस के राश्वपती व्लादे में रपोतिन कह चुके हैं कि वो दुश्वनों को सबक से खाने के पहले पर्माणू बम इस्तिमाल नहीं करने के रुख को ताक पर रख सकते हैं दुनिया में इस समय पर्माणू जो तके कितने मोर्चे अक्टिव हैं आपको ये भी बताएंगे अभी आपको सिभरी की रेपोर्ट का सबसे एहम हिस्सा दिखाते हैं दुनिया भर में पर्माणू ताकत से लैस नौ देश हैं अमेरिका, रूस, ब्रिटन, ट्रांस, चीन, भारत, पाकिस्तान, उत्तरकोरिया और इस्रैल इन देशों के पास जनवरी 2023 तक के आंकडों के मताबिक 3844 परमाणों हत्यार, मिसाईलों और लड़ापों विमानों से लैस हैं यानि करीब 4000 परमाणों बम धर्ती पर तबाही मचाने के लिए तयार हैं सिर्फ अमेरिका और रूस के ही करीब 2000 एटम बम हाई अलर्ट मोड में रखे गएं इसका मतलब हुआ कि 2000 परमाणों बम अमेरिका और रूस की मेसाईलों या फिर एयर बेसों पर खड़े नियोकलियर बॉमरों में फिट हैं ये बात पूरी दुनिया जानती है कि सिर्फ दो देश अमेरिका और रूस के पास ही दुनिया बर के 90 फिस्दी परमाणों हत्यार हैं दोनों देशों के परमाणों जखीरे में मौजूद विद्वनसक हत्यारों की तादाद 2022 तक इस्थिर थी लेकिन युक्रेन में युद्ध के बाग एक बार फिर से दोनों देशों में इन हत्यारों की अंधी दोड़ चुरू हो चुके रूस और अमेरिका के परमाणों जखीरे में चौनाने वाले इजाफिक अग्राफ दिखाएं इसे पहले आपके लिए ये जानना भी ज़रूरी है कि वो देश कौन है जिसने बीते एक साल में सबसे ज़ादा परमाणों हत्यार अपने गोदामों में जमागी सीपरी की रिपोर्ट के मतावे चीन के पास जनवरी 2022 में 350 परमाणों हत्यार थे जो जनवरी 2023 में 410 हो गए यानी चीन ने एक साल में 60 नए परमाणों हत्यार जुटा ले चीन अपने परमाणों जखीरे में बेताहाशा इजाफा क्यों कर रहा है इसे समझने के लिए आपको इस स्वक्त दुनिया भर में आक्टिव परमाणों बमों के मोर्चे को देखना होगा पहला परमाणों फ्रंट योकरेन युद्ध में खुल सकता है पुतिन कई बार दुनिया को अपने शक्केशाली परमाणों बमों की याद दिला चुके है दूसरा न्यूक्लियर फ्रंट पाल्टिक बेशों में मौजूद नैटो और रूस के बीच खुल सकता है जहां न्यूक्लियर टेंशन बढ़ने की आशंका है दीसरा मोर्चा उत्तर खोरिया के केम ज्योंग खोल सकते हैं जिनकी परमाणों भोक खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है दक्षिर खोरिया चापान समेथ अमेरिका तक के लिए परिशानी की बात सावित हो सकती है चौथा परमाणों मोर्चा चीन खोल सकता है क्योंकि पर्माणू पम का बड़ा सखीरा रखने वाला चीन ताइवान को अपने नक्षे में मिलाने को आतो है। चीन अगर ताइवान पर हमला करता है तो नौबत पर्माणू युद्ध तक की आ सकती है। पांचवान नुक्लियर वार फ्रंट एज्रैल और इरान के बीच खुल सकता है। सिप्री पिसालाना रेपोर्ट में चीन ने पर्माणू हत्यारों को दुनिया के लिए बड़ा खत्रा बताया है। तीसरी बार राज्श्रपती, चीन की कमनिश पार्टी के महासेचे और पीपल्स लिबरेशन आर्मी के सुप्रीम कमांडर की कुर्सी पर काबिस होने के बाद शी जिन पिंग की पर्माणू भूख बेताहाशा बढ़ गई है। वो चीन को रूस और अमेरिका से भी बड़ी एच्मी ताकत बनाना चाहते हैं। मौझूदा हालात में पर्माणू हमले का सबसे बड़ा खत्रार रूस और अमेरिका में मंडरा रहा है। ऐसे में बीते एक साल में इन देशों ने अपने एच्मी जखिरे को कितना बढ़ाया है। ये जानना भी जरूरी है, अलाकि योक्रेन ग्योद्ध की वज़े से दोनों ही देशों ने अपने नियोक्रियर प्रोग्राम को सीक्रेट रखा है। सिपरी के रिपोट के मताविक रूस के परमानू जखिरे में 2022 तक 4,477 हत्यार थे, जो 2023 में बढ़कर 4,489 हो गए। जबकि अमेरिका के परमानू जखिरे में 2022 तक 3,708 हत्यार थे, अमेरिका 2023 में भी इसी नंबर पर ठिका है। जनवरी 2023 तक रूस ने 1,674 परमानू हत्यारों को किसी भी वक्त हमले के लिए तयार रखा था, तो अमेरिका के ऐसी परमानू हत्यारों की दादाद 1770 है। रूस के परमाणू गोदामों में 2815 परमाणू हत्यार हैं तो अमेरिका ने अपने गोदामों में 2938 एज्ऴियार रखें परमाणू ताकत से लायाज बाकी साथ देशों ने 1 साल में कितने परमाणू हत्यार बना है ये भी आपको बताएं अभी आप इतना जान लीजे कि अगर पर्माणू युद्ध होआ, तो पहले कुछ घंटों में ही मरने और जटनी होने वालों की संख्या 915 लाख तक पहुँच जाएगी. 9 करोड 15 लाख की आबादी कितनी बड़ी होगी? इसे आप ऐसे समझ लीजे. पूरे ब्रिटन की आबादी 8 करोड से कम है, यानि ब्रिटन में जितने लोग रहते हैं, उससे ज्यादा लोग पर्माणू युद्ध की चपेट में आएंगे. यूकरेन की आबादी करीब 4 करोड है, यानि यूकरेन जैसे दो देशों में रहने वाले लोग हताहत होंगे. अमेरिका की आबादी कुल 23 करोड है, यानि अमेरिका की एक चौथाई से भी जादा इलाके में रहने वाले लोगों पर हानिकारक असर पड़ेगा. योक्रेन युद्ध की वज़े से रूस और अमेरिका में अविश्वास की खाई इतनी गहरी हो गई है कि अमेरिका ने रूस से आपसी सामरेक स्थिरता समबात को अस्थगित कर दिया एक रिपोर्ट के मताबिक न्यू स्टार्ट संधी की गैर मौझूद्गी में रूस और अमेरिका अपने पर्माणू हथियारों को दो गुना कर सकते हैं पर्माणू बामों के लिमिट थै करने वाले करार को स्थागित कर व्लादे मेर पोथन में अपने इरादे भी जता दिया हैं हочу сердечно поздравить с праздником военнослужащих, добровольцев, мобилизованных граждан, специалистов разных профессий, которые участвуют в специальные военные операции сейчас наши бойцы героически сражаются с неонацизмом, пустившим корни на Украину एक सच ये भी है कि रूस के पास दुनिया का सबसे शक्तिशाली एटम बाम है ऐसा बाम जिसका तोड़ दुनिया के किसी भी देश के पास नहीं है पोतिन के इस पर्माणू बाम का नाम है जार बाम Wagyu ये रूस का ہाइड्रोजन बाम है इसे दुनिया का सबसे बड़ा पर्माणो बम माना जाता है जार रूस के राजाओं के उपाधी रही है इसलिए इसे जार बम नाम भिया गया है और इस बम को पर्माणो बमों के महराजा की तरह पेश किया गया कहते हैं अगर रूस का जार बम गिरा तो धर्ती का जर्रा जर्रा धर्रा उतेगा ये हाइड्रोजन बम अगर अपनी पूरी ताकत के साथ पढ़ गया तो पूरी दुनिया का खात्मा कर सकता है रूस ने इस बम को 1961 में बनाया था लेकिन इसके टेस्ट का वीडियो साथ बरस बाद दुनिया को देखाया भूस का जार बम अमेरिका के लिटिल बॉई और फैट मैन जैसा ही है लेकिन उनसे बहुत बड़ा है और पल भर में बड़े से बड़े शहर को खाक कर सकता है जापान के हिरोशिमा शहर पर गिराए गए परमाडो बम लिटिल बॉई 14 किलो टन की ताकत वाला था जबकि नागा साखी पर गिराए गए फैट मैन जिसने लाखों लोगों की जान पल भर में ले ली उसकी ताकत 18 किलो टन थी अमेरिका की सबसे शक्तिशाली परमाडो बम B83 की ताकत 1.2 मेगा टन की है जबकि रूस के जार बम की ताकत 50 से 58 मेगा टन की है अमेरिका के सबसे बड़े परमाडो बम से करीब और 40 गुना अधिक शक्तिशाली यही वज़े है कि रूस ने जार बम का परिक्षन आर्केटिक सागर के नोआया सेमलिया के ऊपर बर्फ में किया था ताकि किसी भी तरह की आबादी से धमा के वाली जगए सैक्णों हजारों किलोमीटर दू हो अब एक बार फिर इसी इलाके में रूस के परमाडो परिक्षन की तैयारी की भी खबर बेशक खत्रा बहुत बड़ा है क्योंकि रूस और अमेरिका में परमाडो पम फोड़ने का लाल बटन कभी भी दब सकता है वैसे सिर्फ ये दोनों देश ही नहीं सिपरी की रिपूर्ट के मताबिक कई देश और हैं जो परमाडो थाकत बढ़ाने में जोटे है सिपरी की सालाना ये रिपूर्ट के मताबिक भारत के पास 2022 में 160 परमाडो हत्यार थे जो 2023 में 164 हो गए हैं जबकि पाकिस्तान के पास 2022 में 165 परमाडो हत्यार थे जो 2023 में 170 हो गए हैं उत्तर कूरिया के पास 2022 में 25 एत्मी हत्यार थे जो इस साल 30 हो गए हैं इस्राइल के पास 2022 में 90 पर्माणू हत्यार थे, जो 2023 में जस्त का तस्प बने हुए हैं। हानके इस्राइल ने अफचारिक तोर पर पर्माणू हत्यार रखने की बाद कभी कोबोली नहीं है, लेकिन उसके पास भी तबाही के हत्यार होने की बाद कही जाती है। सिपरी की ताजा रेपोर्ट में फ्रांस के पास 2022 में भी 290 पर्माणू हत्यार थे, और 2023 में भी इतने ही हैं। हलाकि ब्रिटन और फ्रांस दोनों ही अपने पर्माणू हत्यारों को बढ़ाने का एलान कर चुके हैं। ऐसे में सवाल ये कि दुनिया की पर्माणू हवस थमहींगी, या फिर 78 साल बाद एक बर फिर से अंजाम जापान के हिरोशिमा और नागा साकी जैसा होगा।